धार जिले के कुक्षी थाना अंतर्गत सुसारी में पिछले दिनों हुई चोरी का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। फरियादी प्रकाश पिता गणपत लालजी धनगर निवासी सुसारी की रिपोर्ट पर पुलिस ने फरियादी की मां रुकमा बाई के घर पर थी, जिसके बाद में अज्ञात बदमाशों ने घर के अंदर घुसकर गहने, सोने के झुमके, नाक की नथ व गले की मोहन माला और साथ ही चांदी की पैर की बिछिया, कमर का कधोरा व साथ ही में चपक कुल करीब चार तोला सोना और 400 ग्राम चांदी चुराकर फरार हो गए। फरियादी की रिपोर्ट पर पुलिस ने अपराध दर्ज किया था। इसके साथ ही घटना के संबंध में वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा संज्ञान में लिया गया और पुलिस अधीक्षक धार आदित्य प्रताप सिंह, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक देवेंद्र पाटीदार के निर्देशन में और एसडीओपी कुक्षी दिलीप सिंह बिलवाल के मार्गदर्शन में घटना की पतासाजी के लिए मुखबिर तंत्र को सक्रिय किया गया, जिस पर थाना प्रभारी कुक्षी ब्रजेश कुमार मालवीय के नेतृत्व में टीम का गठन किया गया। मुखबिर की सूचना पर हुलिया व व्यक्ति सुसारी तिराहे पर अकेला बैठा हुआ होना बताया, जिसके बाद में सूचना पर उक्त व्यक्ति को पकड़ा और नाम पता पूछने पर उसने अपना नाम गौरव पिता धन्ना नाथ पवार निवासी नानक पैड़ी पुनर्वास निसरपुर का होना बताया। इस समय सुसारी तिराहे पर खड़ा हुआ था। पुलिस ने इससे संबंध में पूछताछ की, जिसमें वो टालमटोल करने लगा। संदेह होने पर उसे बारीकी से पूछताछ की गई तो उसने घटना दिनांक को उसके साथी आकाश पिता मालू पूरिया जाति भील उम्र 19 साल निवासी नर्मदा नगर को गिरफ्तार कर उसके कब्जे से चांदी के दो कड़े, अपराध में उपयोग में ली गई मोटरसाइकिल हीरो कंपनी की लाल काले कलर की, साथ ही में आरोपियों को पकड़कर पेश किया गया। पुलिस की इस उल्लेखनीय कार्रवाई में थाना प्रभारी कुक्षी ब्रजेश मालवीय, उप निरीक्षक संतोष पाटीदार सहित स्टाफ का सहयोग रहा। आशुतोष सेन की रिपोर्ट।